आप सभी को मेरा प्रणाम। Herbal remedies and nature's treasure में आपका स्वागत है। आशा करता हूँ आप सब अच्छे होंगे। आज चर्चा करेंगे जीरे की। जीरा आप लोग अपने किचन में यूज़ करते हैं और ये जो पौधा आप देख रहे हैं पिंकिश फ्लावर है इस पे है, ये जीरे का प्लांट है और जीरा एक महान औषधि है। इसके तेल के अंदर एंटीसेप्टिक प्रॉपर्टीज़ पाई जाती हैं। इसके अलावा यह vomitting को रोकने वाला भी होता है। साथियों, इसके अंदर विभिन्न प्रकार के मिनरल्स पाए जाते हैं, सोडियम, पोटाशियम। इसके अलावा इसमें प्रोटीन, अल्फापाइनिन, लिमोनिन, cineole और कई सारे टर्पिनॉइड्स पाए जाते हैं, flavonoids पाए जाते हैं। अब हम बात करेंगे किस प्रकार से आप लोग इसका इस्तेमाल कर सकते हैं। इसका जो तेल होता है उसमें thymol पाया जाता है और जो एंटीसेप्टिक का कार्य करता है। इसके अलावा यह बहुत अच्छा पाचक भी है, ओबिसिटी से हमारी सुरक्षा करता है और इसको विभिन्न प्रकार के वात के डिसऑर्डर्स में भी इसका इस्तेमाल किया जाता है। यूरिनरी ट्रैक्ट इन्फेक्शन में कई बार क्या होता है कि सूजन या पथरी के कारण कोई सूजन आ जाती है या मूत्र अवरोध की अगर कोई समस्या होती है तो उसके निराकरण के लिए भी आप इसका उपयोग कर सकते हैं। कई बार ज्वर के कारण भूख नहीं लगती है और प्यास लगती रहती है और शरीर में दाह फील होता है, है पेशाब में भी जलन हो जाती है। इसके लिए आप क्या कर सकते हैं, दो ग्राम जीरा लेकर उसमें स्वाद अनुसार गुड़ मिलाकर एक गिलास पानी में मिला लीजिए और उसका सेवन कर लीजिए। कई बार क्या होता है, हिचकी आने की समस्या भी बहुत कॉमन हो गई है, तो आप इस जीरे का घी मिलाकर धूमन लीजिए। क्या कर सकते हैं आप, थोड़ा सा जीरा लेकर उसमें घी मिला लीजिए और उसको तवे के ऊपर धीरे धीरे उसका धुआं लीजिए। फिर क्या होगा, धीरे धीरे जब वो धुआं आपके अंदर जाएगा तो हिचकी आने की जो प्रकृति है आपकी नॉर्मल हो जाएगी और आप ठीक हो जाएंगे। कई बार स्वर भंग की समस्या हो जाती है, गला बैठ जाता है, बोलने में समस्या आती है, तो आप इस जीरे का काढ़ा बनाकर gargle कीजिए। कई बार क्या होता है कि किसी सर्प के काटने से या बिच्छू के काटने से स्वेलिंग हो जाती है, घाव बन जाता है, तो उसके निराकरण के लिए आप क्या कर सकते हैं, इसको चूर्ण लेकर इसका उसमें थोड़ा घी मिला लीजिए और थोड़ा नमक मिला लीजिए, सेंधा नमक हो तो अच्छा रहता है, और उस पर इंसेक्ट बाइट का जो स्थान है वहाँ पे लगाइए। धीरे धीरे आप देखेंगे कि घाव बैठ गया है और जो पॉइजन होता है इंसेक्ट का वो न्यूट्रलाइज हो जाता है। अगर श्वेत प्रदर या रक्त प्रदर की समस्या है तो इसके फलों का चूर्ण मिश्री मिलाकर और उसमें चावल का धोवन का जो पानी होता है उसको मिलाकर पीना चाहिए। पंद्रह से बीस एम एल नित्य खाली पेट पिएँ तो ज़्यादा अच्छा रहता है। कई बार क्या होता है कि ज्वर उतरने के पश्चात होठों पे छाले पड़ जाते हैं, ये शायद पेट की जो डाइजेस्टिव क्षमता है उसके कम होने के कारण भी हो सकता है या गर्म दवाओं का दुष्प्रभाव भी हो सकता है। तो उसके निराकरण के लिए आप इसका दो ग्राम एक कप पानी में मिलाकर जीरे का चूर्ण मिला लें और उसका सेवन करें। अगर नेत्रों की रोशनी कम कम हो गई है, दिखना कम हो गया है और आंखों में जलन भी रहती है तो आप क्या करें, दो ग्राम जीरा एक गिलास पानी में रात को बारह घंटे के लिए भिगो दीजिए और अगले दिन सुबह छान कर आंखें उससे धो लीजिए। धीरे धीरे देखेंगे कि आंखों की रोशनी बढ़ जाती है। अर्श की अगर समस्या हो तो जीरे का पाउडर लेकर उसकी पुलटिस बना लें और बांध लें। धीरे धीरे अर्श की समस्या भी दूर हो जाती है। अगर खट्टी खट्टी डकार आती हो तो पाँच ग्राम जीरा लेकर उसका डिकॉक्शन बना लें और दो से तीन दाने काली मिर्च के मिलाकर उसको पी लीजिए। आप देखेंगे कुछ ही दिनों में खट्टी डकार आने की जो प्रकृति है वो बंद हो जाएगी और पूर्ण रूप से आपका डाइजेस्टिव सिस्टम अच्छा हो जाएगा और आप बहुत अच्छा फील करेंगे। अगर ये जानकारी आपको पसंद आए तो लाइक शेयर सब्सक्राइब करना बिल्कुल नहीं भूलिएगा। आपके क्षेत्र में जीरे को और किस नाम से जाना जाता है ये भी कमेंट सेक्शन में हमें ज़रूर लिख के बताइए। इन्हीं बातों के साथ मैं अपनी वाणी को विराम देता हूँ। आप सभी का धन्यवाद, प्रणाम, नमस्कार।